आज की हमारी movie बहुत इंटरेस्टिंग movie है, जहाँ पर एक लड़की की जो सोल होती है वो लड़की की बॉडी में चली जाती है और लड़की की सोल लड़की की बॉडी में चली जाती है। है ना थोड़ी सी कंफ्यूजिंग, लेकिन बड़ी प्यारी movie है। तो चलिए हम movie की शुरुआत करते हैं। एंड यहाँ पर हम हमारी फीमेल लीड रैनन को देख लेते हैं, जहाँ पर वो स्कूटी पर बैठकर डिलीवरी का काम कर रही होती है, लेकिन उसके आगे की जो कार होती है वो अचानक से ब्रेक मार देती है, जिस वजह से रैनन की स्कूटी और वो कार आपस में टक्कर खा लेती है। यहाँ पर रैनन को गुस्सा आता है और वो आगे की ओर चली जाती है, जहाँ पर वो देखती है कि कार वाले इंसान ने तो एक बूढ़ी औरत को टक्कर ही मार दिया है और वो बेचारी आंटी जोर जोर से चिल्ला रही होती है। फिर रैनन उसके विंडो के यहाँ पर चली जाती है और इस पर चिल्लाने लगती है और कहती है कि तुम तो कितने शेमफुल हो, ये सब होने के भी बाद बाहर आकर माफ़ी नहीं मांग रहे हो। यहाँ पर वो इंसान बाहर आने के बदले एकदम स्पीड में अपने एक्सीलेटर को एक्सी देने लगता है, जिसमें से भयंकर आवाज़ आती है। तो वो आंटी डर के मारे उठकर चली जाती है। वो आंटी के वहाँ से भाग जाने के बाद वो ड्राइवर यानी कि वो इंसान अपना विंडो नीचे करता है और रैनन से कहता है कि अगर तुम्हें कोई चीज़ ना पता हो ना तो अपना थोड़ा दिमाग इस्तेमाल कर लिया करो। इतना बोलकर वो अपनी कार लेकर वहाँ से चला जाता है। एंड इनका नाम होता है मिस्टर लीन। लीन यहाँ पर अपने कंपनी में आ जाता है और चला जाता है अपने लिफ्ट में। दूसरा रैनन होती है जो लिफ्ट के लिए भाग भाग कर आ रही थी। फिर यहाँ पर हम नोटिस करते हैं कि कोई और उस लिफ्ट में जाता नहीं, लेकिन रैनन ज़रूर उस लिफ्ट में चली जाती है। फिर यहाँ पर वो लीन को देख लेती है और पूछती है कि तुम तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। लीन उसे कहता है कि अभी के अभी इस लिफ्ट से बाहर जाओ। रैनन कहते हैं कि क्यों, ये क्या तुम्हारा घर है जो मैं तुम्हारी बात सुनूंगी। फिर यहाँ पर लीन उसे इशारे करता है तो फिर रैनन चुप हो जाती है। एंड अचानक से इस लिफ्ट की लाइट्स जो है वो बंद चालू होने लगता है एंड लिफ्ट भी बहुत तेजी से हिलने लगता है, जहाँ पर रैनन गिर जाती है लीन के ऊपर और उन दोनों का एक्सीडेंटल किस हो जाता है। इसके बाद में हम सीधा यहाँ पर लीन को देखते हैं हॉस्पिटल में, जहाँ पर वह बेहोश होता है। डॉक्टर उसके असिस्टेंट को कह रहा होता है कि कोई बात नहीं, शौक के मारे शायद से वो बेहोश हो गए हैं, लेकिन इनमें कोई इंटरनल ऑर्गन ना कोई डैमेज है और ना कोई प्रॉब्लम, तो वो बहुत जल्दी होश में आ जाएंगे। एंड यहाँ पर उसका बॉस लीन होश में आ जाता है, जहाँ पर असिस्टेंट जैसे उसके करीब जाता है लीन उसे सीधा थप्पड़ मार देता है। डॉक्टर भी उसे करीब जाता है, लेकिन लीन वापस से डॉक्टर को थप्पड़ मार देता है। एंड यहाँ पर हम नोटिस करते हैं कि लीन की बॉडी के अंदर से रैनन की आवाज़ आ रही होती है। दूसरे यहाँ पर लीन चलते चलते कर्टन्स की ओर जाता है, जहाँ पर वो सामने रैनन को देखता है। एंड यहाँ पर रैनन और लीन एक दूसरे को देखकर जोर से चिल्लाने लगते हैं। इसके बाद में यहाँ पर वो टीवी की ओर अपने रिफ्लेक्शन को देखते हैं और तब हमें पता चलता है कि रैनन की जो बॉडी है उसके अंदर लीन का सोल है और लीन की जो बॉडी है उसमें रैनन की सोल है, यानी उन दोनों के सोल ने एक दूसरे की बॉडी को अपना लिया है। फिर यहाँ पर तो उन्हें लग रहा होता है कि वो लोग कोई सपना देख रहे हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें हकीकत में हो रही होती है।
यहाँ पर असिस्टेंट लीन से कहने लगता है कि सर हमें हमारी इंपॉर्टेंट मीटिंग में जाना है, अगर आपको याद नहीं है तो। फिर यहाँ पर रनन टाइम की ओर देखती है। बाद में यहाँ पर कहते हैं कि हाँ चलो हमें मीटिंग में जाना है। असिस्टेंट कहता है कि मैं मैम आपसे नहीं मेरे बॉस से बात कर रहा हूँ। फिर यहाँ पर रनन लीन को लेके कर्टन्स के पीछे चली जाती है, जहाँ पर वो लीन से कहने लगती है कि देखो तुम लीन नहीं हो, मुझे पता है तुम रैनन हो, लेकिन इसमें तुम्हारी बॉडी है और मेरा सोल, और मैं कुछ भी नहीं कर सकता, तो फिर तुम्हें मेरे साथ ऑफिस चलना होगा मीटिंग के लिए। यहाँ पर रैनन लीन की बॉडी में ना बोल देती है। तो फिर वो कहता है कि ठीक है मैं तुम्हें फाइव लाख दूंगा। रैनन कहती है कि नहीं फिर भी मैं तुम्हारे साथ क्यों जाऊँ। तो फिर यहाँ पर लीन कहता था कि वन मिलियन दूंगा। एंड यहाँ पर रैनन कहते हैं कि चलो चलो बहुत देरी हो रही है। इसके बाद में वो लोग ऑफिस पहुँच जाते हैं, जहाँ पर हम देखते हैं लीन को और रैनन को। लीन एकदम लड़कियों जैसे चल रहा होता है और आसपास की चीज़ें नोटिस कर रहा होता है। दूसरी होती है हमारी रैनन जो कि एकदम मर्दों जैसे चल रही होती है। और यहाँ पर जाते ही लीन यानी कि रैनन चेयर पर बैठ जाते हैं। यहाँ पर डायरेक्टर पूछने लगते हैं कि मैडम आप कौन हो। इसके बाद में यहाँ पर लीन को रियलाइज़ होता है कि अभी फ़िलहाल वो रैनन की बॉडी के अंदर है। तो फिर यहाँ पर से उठ के सबसे माफ़ी मांगने लगता है एंड रैनन यानी कि लीन की बॉडी यहाँ पर बैठ जाती है। फिर बाद में यहाँ पर रैनन का सोल सबसे कहने लगता है कि मुझे माफ़ कर देना, क्या है ना ये मेरी न्यू असिस्टेंट है, तो इसे डिसिप्लिन के नाम पे कुछ भी नहीं आता। यहाँ पर उसका असिस्टेंट लीन की ओर देखकर कहने लगता है कि सर क्या आप मुझे मेरी जॉब से निकाल रहे हो और आपने एक नई असिस्टेंट को बना भी लिया। यहाँ पर रैनन की बॉडी यानी लीन का सोल उसके असिस्टेंट को एकदम घूरे ही जा रहा था। फिर बाद में यहाँ पर प्रेजेंटेशन शुरू हो जाता है, जहाँ पर रैनन का सोल लीन की सोल की ओर देखकर कह रहा होता है कि अब देखना बच्चों मैं तुम्हें कैसे मजा चखाती हूँ। फिर बाद में यहाँ पर डायरेक्टर लीन से उसका राय मांगने लगते हैं, जहाँ पर लीन की बॉडी यानी रैनन का सोल अपना नाटक करना शुरू कर देती है और यहाँ पर वो कहने लगती है कि क्यों ना हम यहाँ पर इस पोस्टर में दिए गए मॉडल को हटा दे और एक अच्छे से मॉडल को पकड़े और कई सारे मॉडल्स को लाए जिनकी बहुत अच्छी बॉडी हो, फिर हम उन्हें उनके अंडरवेयर पहनाएंगे एंड यहाँ पर उनके फ़ोटोशूट करवाएंगे, जहाँ पर सभी लड़कियाँ सारे लड़कों को देखती रह जाएगी। डायरेक्टर यहाँ पर कहने लगता है कि लेकिन हमारा प्रोडक्ट जो है वो अंडरवेयर है ना कि मॉडल। फिर बाद में यहाँ पर लीन का सोल यानी कि रैनन का सोल और लीन का बॉडी ऊपर टेबल पर चढ़ जाता है एंड यहाँ पर लीन अपने कपड़े उतारने लगता है और कहता है कि रुको, तुमने मेरी मॉड्यूलर बॉडी अभी तक देखी नहीं है, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। दूसरा यहाँ पर लीन का सोल यानी रैनन की बॉडी उसे कब से बोल रही थी कि प्लीज़ चुपचाप नीचे आ जाओ और ये तमाशा खड़ा करना बंद करो। एंड यहाँ पर लीन उसे घसीटते हुए बाहर लेकर जाता है और कहता है कि तुम्हें समझ में आया तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें पैसे भी चाहिए या फिर नहीं।
यहाँ पर रैनन का सोल बोलने लगती है कि अच्छा तो तुम मेरे साथ ही सब करोगे, अगर तुम्हें पता नहीं है तो फिलहाल मैं तुम्हारी बॉडी में हूँ जिसके पास बहुत सारा पैसा है, तो मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है। एंड यहाँ पर बाद में रैनन बोलने लगती है कि ठीक है तुम्हें बड़ा घमंड है ना अपनी बॉडी का, तो रुको। फिर बाद में यहाँ पर वो अपने कपड़े अनड्रेस करने लगती है, जहाँ पर लीन उसे रोकने लगता है और कहता है कि प्लीज़ ऐसा मत करो। फिर यहाँ पर रैनन लीन को धक्का दे देती है, जहाँ पर लीन सभी के सामने आ जाता है और कॉन्फ्रेंस में बैठे लोग उसका फोटो निकाल देते हैं। डायरेक्टर यहाँ पर बहुत गुस्से में आ जाते हैं और कहने लगते हैं कि इतना इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट लॉन्च हो रहा है और आप सबको मजाक सोची पड़ी है। एंड यहाँ पर वो डायरेक्टर वैंग गुस्सा होकर वहाँ से जाने लगता है, जहाँ पर रैनन उसके पीछे पीछे जाने लगता है और उससे माफ़ी मांगने लगती है, लेकिन मिस्टर वैंग बिल्कुल भी नहीं रुकते। दूसरा यहाँ पर मिया आ जाती है फोन में देखते हुए एंड यहाँ पर आती वो सीधा रैनन को थप्पड़ मार देती है और कहने लगती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे फियांसे को सड्यूस करने की। इतने में यहाँ पर लीन भागते हुए आता है और रैनन का फेस देखने लगता है और कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसे गालों पर थप्पड़ मारने की। यहाँ पर मिया देखकर शौक हो जाती है और कहने लगती है कि बेबी तुम इसका साइड क्यों ले रहे हो। मिया यहाँ पर चिल्ला चिल्ला कर पूछने लगती है कि आखिर तुम दोनों का रिलेशन क्या है। यहाँ पर बाद में लीन का सोल यानी कि रैनन का बॉडी बोलने लगता है कि देखो मिया, जैसे तुम समझ रहे हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है, तुम्हें कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई रहेगी, हम दोनों तो एक दूसरे को जानते भी नहीं है ढंग से। फिर यहाँ पर मिया उस लिफ्ट का सीन दिखाती है जहाँ पर वो दोनों की किस हो जाती है। फिर रैनन उसे यहाँ पर कहने लगती है कि देखो जो हुआ वो गलती से हो गया, और रही बात किसकी, तो लीन के पास पूरी फ्रीडम है, वो जिसे चाहे जहाँ चाहे जब चाहे किस कर सकता है। फिर यहाँ पर बाद में मिया की फैमिली और उसके प्रॉपर्टी के बारे में बात करने लगता है। मिया को यहाँ पर गुस्सा आ जाता है कि मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में आखिर इस असिस्टेंट को कैसे पता है। यहाँ पर बाद में यह कहने लगती है कि सब कुछ समझ रही हूँ मैं कि तुम दोनों कितने ज़्यादा क्लोज हो और मैं तुम दोनों को इतना क्लोज देख भी नहीं सकती हूँ। और यहाँ पर लीन से कहने लगती है कि तुम ही अभी डिसाइड कर लो, तुम्हें यहाँ पर इस लड़की के साथ में कॉपरेशन करना है या फिर मेरे साथ में रहना है। यहाँ पर लीन को कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिर वो बोले क्या। तो फिर यहाँ पर रैनन से पूछने लगता है कि आखिर लड़की कौन है। एंड यहाँ पर रैनन की बॉडी यानी कि लीन का सोल उसे बताने लगता है कि ये जो लड़की है वो एक ब्लाइंड डेट पर आई थी और ये ब्लाइंड डेट मेरी मॉम ने अरेंज किया था जहाँ पे हमारी एंगेजमेंट फिक्स कर दी गई थी। एंड यहाँ पर रैनन उसे कहती है कि इसे जल्दी से बाहर निकालो। तो लीन यहाँ पर कहने लगता है कि ठीक है। फिर यहाँ पर वो पैसों के इशारे करने लगता है जहाँ पर रैनन को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है। तो फिर यहाँ पर रैनन कह देते कि ठीक है थ्री लैक्स एक्स्ट्रा दे देना। फिर यहाँ पर लीन नाटक करना शुरू कर देता है कि देखो बेबी, मैं तुम्हें आज एक सच्चाई बताने वाला हूँ कि मैं बहुत बड़ा प्ले बॉय हूँ और जब भी मैं ऐसे रैनन जैसे अट्रैक्टिव लड़कियाँ देखता हूँ तो मैं अट्रैक्ट हो जाता हूँ क्योंकि एकदम प्रिंसेस जैसी दिखती है और तुम्हें पता नहीं है मेरा जो फीट है वो बहुत गंदा स्मेल करता है और मैं टकला भी हूँ, ये तो सारे नकली बाल मैं पहनता हूँ। मिया को यहाँ पर गुस्सा आ जाता है और वो कह देती है कि मैं ग्रैंडपा को जाकर सब कुछ बता दूंगी जो कुछ भी आज तुमने मुझे यहाँ पर कहा है। एंड यहाँ से वो गुस्से में चली जाती है। लीन की बॉडी तो यहाँ पर बहुत खुश हो रही थी, लेकिन रैनन की बॉडी यहाँ पर बहुत दुखी हालत में थी।
तो फिर यहाँ पर वो लीन से पूछती है कि आखिर तुम करना क्या चाहते हो। लीन कहने लगता है तुमने ही तो कहा था इसे भगाने के लिए, तो मैंने भगा दिया, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। फिर यहाँ पर उसका असिस्टेंट रैनन को जाकर उसकी जगह बताने लगता है एंड रैनन यहाँ पर बैठकर उसे ऑर्डर देती है। असिस्टेंट सोचने लगता है कि ये ऑर्डर तो ऐसे दे रही है जैसे मिस्टर लीन मुझे ऑर्डर दे रहे हो एंड डिट्टो वैसा ही मुझे लग रहा है। इसके बाद में यहाँ पर एक स्टाफ आ जाता है रैनन से बात करने के लिए जिसका नाम जी होता है और वो उसे कहने लगता है कि तुम मुझसे इतना प्यार करती हो कि तुम उस कंपनी में जॉब कर रहे हो जिस कंपनी में मैं जॉब करता हूँ, आखिर तुम मेरा पीछा कब छोड़ोगी। यहाँ पर जी का फ्रेंड आकर कहने लगता है कि ओह तो ये है तुम्हारी एक्स गर्लफ्रेंड, फोटोज में तो वो कुछ और ही दिख रही थी। रैनन यहाँ पर पूछने लगती है कि क्या तुमने मेरे प्राइवेट फोटोज किसी को दिए हैं। जी यहाँ पर कहने लगता है कि देखो इन सब चीज़ों से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप यहाँ पर इस कंपनी में मेरे साथ काम करने के लिए आई हो तो मैं बता देता हूँ कि अगर तुम नहीं चाहती कि कोई और भी तुम्हारी इस प्राइवेट फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को देखे तो चुपचाप इस कंपनी से निकल जाओ। यहाँ पर रैनन को गुस्सा आ जाता है तो फिर वो उसका फ़ोन छीन लेती है एंड सीधा नीचे फेंक देती है। जी को गुस्सा आता है तो फिर उसे थप्पड़ मारने ही जा रहा था कि रैनन उसका हाथ पकड़ लेती है एंड उसे ही जोर से एक मुक्का मार देती है। यहाँ पर इतने में ही प्रेसिडेंट यानी कि लीन की एंट्री हो जाती है। तो फिर यहाँ पर जी लीन से बोलने लगता है कि बॉस इसे देखिए ना, ये आज ही आई हुई लड़की मुझे मार रही है और न जाने मुझे कैसी उल्टी सीधी चीज़ें कह रही है। आप इसे जानते नहीं हो, ये नॉर्मल डिलीवरी गर्ल ही है, इसने ज़्यादा कुछ पढ़ा लिखा नहीं है तो वो इस कंपनी को बिलोंग ही नहीं करती है, आप इसे अभी के अभी इस कंपनी से निकाल दीजिए। यहाँ पर बाबा जी खड़ा होकर कहने लगता है कि देखना अब कैसे मेरे बॉस तुम्हें इस कंपनी से निकालते हैं, फिर बाद में तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारे स्टैंडर्ड्स क्या है। यहाँ पर बाद में लीन कहने लगता है कि अच्छा स्टैंडर्ड्स की बात तुम कर रहे हो। यानी यहाँ पर वो गुस्से में कहने लगता है कि ये लड़की मेरी स्पेशल लड़की है, यानी मेरा राइट हैंड है, तुम इसके साथ ऐसे कैसे बदतमीजी के साथ बात कर सकते हो। एंड यहाँ पर वो जोर से अपने असिस्टेंट को बुलाता है और कहता है कि इसे और इसके दोस्त को, इन दोनों को यहाँ से ले जाओ और कंपनी से हमेशा हमेशा के लिए निकाल देना। फिर यहाँ पर ये गिड़गिड़ाकर माफ़ी मांगने लगता है, बट फिर भी यहाँ पर लीन को दया नहीं आती क्योंकि लीन के बॉडी के अंदर रैनन जो होती है एंड रैनन भी यहाँ पर अपना बदला निकाल रही होती है। साथ ही साथ में यहाँ पर वो रैनन से भी माफ़ी मांगने लगता है। तो लीन कहता है कि ठीक है, लगता है तुम सिंसियरली अपॉलोजी कर रहे हो तो मैं तुम्हें यहाँ पर रहने दूंगा, लेकिन तुम्हारा जॉब पोजीशन मत बदल जाएगा। यहाँ पर इसके बदले तुम्हें टॉयलेट्स क्लीन करने होंगे। एंड यहाँ पर जी हाँ बोल देता है। इसके बाद में हम यहाँ पर रैनन और लीन को घर पे देखते हैं, जहाँ पर लीन की बॉडी यानी कि रैनन का सोल का वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल रहा होता है, तो दूसरा यहाँ पर रैनन का बॉडी यानी कि लीन का सोल कपड़े फोल्ड कर रहा होता है। फिर बाद में यहाँ पर लीन रैनन से कंप्लेन करने के लिए आ जाता है कि देखा आज मैंने कैसे उस गधे को चकमा चखाया। यहाँ पर लीन कहता है कि देखो एक शब्द ही मत बोलो क्योंकि मैं बहुत थका हारा हूँ और मैं तुम्हें यहाँ पर रहने का परमिशन दे रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम पूरा दिन बक बक करती रहोगी। लेकिन फिर भी यहाँ पर लीन बोल दी जाती है कि हाँ हाँ मैं समझ रही हूँ तुम किस चीज़ से गुजर रहे हो, लेकिन मुझे तो मज़ा ही आ गया। यहाँ पर रैनन उसे कहने लगती है कि तुम्हें उसे जल्द से जल्द कंपनी से फायर करना होगा।
लीन यहाँ पर कह देता है कि इतना जल्दी थोड़ी ना, अभी अभी तो मैंने बदला लेना शुरू किया है और तुम चाहते हो कि मैं इतना जल्दी उसे फायर कर दूँ। इसके बाद में यहाँ पर रैनन शावर लेने के लिए जा रही होती है तो लीन उसे रोकता है और उसके बटन्स बंद करता है और कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, तुम शावर लेने बिल्कुल नहीं जा सकती। तो रैनन कहता है कि ठीक है, कोई सोल्यूशन निकालो। फिर यहाँ पर रैनन को वो लेके चली जाती है अंदर, जहाँ पर लीन की बॉडी रैनन से कहने लगती है कि देखो तुम आँख बंद करो और मैं तुम्हें नहलाती हूँ। फिर यहाँ पर वो उसके बटन्स खोलने लगता है, जहाँ पर रैनन उसका हाथ हटा के बोलते है कि तुम रहने दो, ऐसा करते रहोगे तो पूरी सुबह हो जाएगी। फिर यहाँ पर वो खुद ब खुद ही अपना शर्ट निकाल लेती है, जहाँ पर वो अपनी बॉडी को देखे जा रही थी। एंड यहाँ पर लीन फटाक से अपने स्वेटर की मदद से उसे हग करने लगता है ताकि वो उसकी बॉडी को ना देख पाए। इतने में यहाँ पर उसकी मम्मा आ जाती है, यानी कि लीन की मम्मा, जहाँ पर वो उन दोनों को ऐसी हालत में देख लेती है। इसके बाद में यहाँ पर वो दोनों बात करने के लिए बैठ जाता है। तो फिर आनंद कहने लगती है कि मॉम देखिए, आप जैसा सोच रही हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है। एंड यहाँ पर उसकी मॉम लीन की ओर देखकर कहने लगती कि देखो मैं अभी से बता रही हूँ कि मैं तुम दोनों की शादी को हाँ नहीं कह सकती, क्योंकि ये लड़की बस मामूली सी डिलीवरी गर्ल है और ऐसी लड़की मेरी फैमिली में शादी नहीं कर सकती। फिर लीन यहाँ पर चिल्ला के कहता है डिलीवरी गर्ल है तो इसमें कौन सा प्रॉब्लम हुआ। फिर यहाँ पर उसे याद आता है कि वो अभी लीन की बॉडी में है, यानी कि वो रैनन का सोल है, तो मुझे शांति से बात करना होगा। एंड यहाँ पर वो कहने लगता है कि मॉम देखिए अभी तो वो मेरी असिस्टेंट है तो उसका स्टैंडर्ड जो है वो हाई हो गया है, तो फिर आप ऐसे कैसे ना बोल सकती हो। यहाँ पर उसकी मॉम का बी पी हाई लो होने लगता है। तो फिर रैनन यहाँ पर उसे मेडिसिन देने लगती है। उसकी मॉम यहाँ पर उसे देखे जा रही थी। रैनन कहते कि अंदर और मेडिसिन पड़े हुए हैं। यहाँ पर उसकी मॉम और भी बोलने लगती है कि अच्छा तो तुम्हें घर घर का कोना पता है कि कौन से कोने में कौन सी चीज़ रखी हुई है, आज तो देख लेना मैं यहाँ से बिल्कुल नहीं जाने वाली, अब से मैं यहीं पर रहूँगी। इतना बोलकर वो गुस्से में वहाँ से जाने लगती है। फिर यहाँ पर लीन उसे कहने लगता है कि देखो अगर तुमने यहाँ से इसे नहीं निकाला अपनी मॉम को तो फिर हम यहाँ पर सोच नहीं पाएंगे कि हम अपनी बॉडी को नॉर्मलाइज कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर रैनन कहने लगती है कि मुझे पता है वो मेरी मॉम है, मैं कितना भी बोलूँ, मेरा मतलब है कि तुम कितना भी बोलो वो यहाँ से नहीं जाने वाली, वो अपना डिसीजन कभी भी नहीं बदलती है। उसकी मम्मा यहाँ पर पहुँच जाती है लीन के कमरे में उसे सूप देने के लिए। एंड यहाँ पर वो देखते हैं कि लीन एक मेल बॉडी को देख रहा होता है, यानी कि एक लड़की की बॉडी को, और उसे देखकर किस करने लगता है। फिर उसकी मम्मी को बहुत डिस्गस्टिंग फील होता है, यहाँ पर वो जोर से चिल्ला देती है। इसके बाद में यहाँ पर आंटी मिलने लगती है रैनन से और उसे वन मिलियन का कार्ड देती है और कहती है इन पैसों को लो और मेरे बच्चे को छोड़ दो। रैनन यहाँ पर कहने लगती कि नहीं, आप जैसा सोच रहे हो वैसा बिल्कुल नहीं होगा, मैं इन पैसों के लिए आपके बेटे को नहीं छोड़ सकती। यहाँ पे आंटी कहने लगती है कि तुमने टेस्ट को पास कर दिया है, अब तुम मेरे बेटे के साथ सातों जन्मों तक रह सकती हो। रैनन को समझ नहीं आता कि आखिर उसकी मॉम इतना जल्दी डिसीजन कैसे बदल सकती है।
पीछे से यहाँ पर लीन आता जो कहने लगता है कि एक मिनट, मेरे बिना ये डिसीजन कंप्लीट नहीं हो सकता। एंड यहाँ पर लीन कहने लगता है कि मॉम अभी तक मैंने अग्री नहीं किया है। तो फिर रैनन कहती है कि जो भी हो मेरा डिसीजन ही फाइनल डिसीजन है। फिर यहाँ पर उसकी मम्मा अपना चश्मा निकालती है जहाँ पर उनकी आंखों की ओर पूरे के पूरे डार्क सर्कल्स हो गए हैं। यहाँ पर वो दोनों के दोनों उनकी मम्मा को देखकर तो शौक ही हो जाते हैं। एंड उसकी मम्मा यहाँ पर बताने लगती है कि मैं पूरी रात नहीं सो पाई, जब जब मैं आंखें बंद कर रही थी तब तक मुझे उस सीन का याद आ रहा था। एंड हमें वो सीन बताया जा रहा था जहाँ पर लीन होता है लड़कियों की वेडिंग ड्रेस में एंड यहाँ पर वो एकदम गे जैसे बिहेव कर रहा होता है, साथ ही साथ वो एक लड़के के साथ भी होता है जिसके साथ वो शादी करने वाला था। बाद में यहाँ पर उसकी मॉम रैनन से एक और रिक्वेस्ट करने लगती है कि मैं चाहती हूँ तुम दोनों आज ही जाओ और जाकर मैरिज सर्टिफिकेट ले लो। रैनन यहाँ पर मना कर देती है तो उसकी मॉम कहती है कि देखो वन मिलियन है ना, फाइव मिलियन दूंगी। एंड यहाँ पर बाजू में बैठा लिन कह देता है कि ठीक है डील डन हो चुकी है एंड वो उस कार्ड को ले लेता है। इसके बाद में यहाँ पर वो दोनों चले जाते हैं मैरिज सर्टिफिकेट देखने के लिए। एंड जैसे ही यहाँ पर लीन अपना मैरिज सर्टिफिकेट देखता है कहने लगता है कि मेरे फेस को क्या हो गया, मेरा फेस तो दिन ब दिन अगली बनता जा रहा है सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से, क्योंकि तुम मेरे फेस का स्किन केयर ही नहीं करते हो। रैनन यहाँ पर कहने लगती है कि फिलहाल ये सारी बात करने का मौका नहीं है, हमें जल्द से जल्द कुछ ना कुछ सोल्यूशन तो ढूंढना ही पड़ेगा, क्योंकि हम दोनों की बॉडी कब एक्सचेंज होगी हमें पता नहीं है और हमें इसी लाइफस्टाइल के साथ में अपनी लाइफ को कंटिन्यू करना होगा, तो हमें एक दूसरे के बारे में जानना होगा। लेकिन यहाँ पर लीन रैनन की बातों का तो सुन ही नहीं रहा था। फिर यहाँ पर रैनन के फ़ोन में कॉल आ जाता है जहाँ पर डॉक्टर उसे कहते हैं कि आपकी मॉम की हालत बहुत ख़राब हो चुकी है, आपको जल्द से जल्द हॉस्पिटल आना चाहिए। फिर यहाँ पर लीन और रैनन दोनों के दोनों हॉस्पिटल पहुँच जाते हैं जहाँ पर लीन बहुत घबराया हुआ था, यानी कि लीन की बॉडी और रैनन का सोल। इसके बाद में यहाँ पर दोनों अंदर जाने लगते हैं जहाँ पर लीन की बॉडी रैनन से कह रही होती है कि तुम्हें पता है ना तुम्हें क्या करना है, प्लीज़ मेरी बेइज्जती मत करवा देना। फिर बाद में वो लोग अंदर चले जाते हैं जहाँ पर रैनन बैठ जाती है एंड यहाँ पर उसकी मम्मा रैनन को टेंशन लेने से मना कर देती है। फिर पूछने लगती है कि आखिर ये इंसान कौन है, तो फिर यहाँ पर वो कहने लगता है कि मैं इसका बॉस हूँ, हम दोनों रास्ते पर मिल गए तो मैंने सोचा कि मैं उसे हॉस्पिटल ड्रॉप कराता हूँ। फिर यहाँ पर वो उसे thank you बोलने लगती है एंड उसकी मम्मा यहाँ पर कहने लगती है कि मेरी बेटी की मदद करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर यहाँ पर वो उसकी लाइफ की कहानी बताने लगती है कि मेरी बेटी बहुत ही ज़्यादा शांत इंसान की है और रही बात इसकी लाइफ की तो बचपन में ही मेरे और उसके डैड का डाइवोर्स हो गया था, जहाँ पर इसके बाद में उसके डैड ने दूसरी शादी कर दी थी और उसकी जो स्टेप मदर है वो उसे बिल्कुल अच्छे से ट्रीट नहीं करती। एंड यहाँ पर उसकी स्टोरी सुनते सुनते लीन की आंखों में आंसू आ जाते हैं एंड लीन यहाँ पर रोना शुरू कर देता है। एंड यहाँ पर साथ साथ वो कहती है कि मैं बस इतना चाहती हूँ कि वो खुश रहे और तुम इसका ख्याल रखना। तो फिर लीन कहने लगता है कि आप टेंशन मत लीजिए, वो मैं अच्छे से रखूँगा। रैनन यहाँ पर लीन की ओर देखती है और सोचने लगती है कि ये तो मेरी बॉडी की और मेरी इमेज की पूरी की पूरी ख़राब कर डालेगी। रैनन यहाँ पर अपनी मॉम से कहती है एक्चुअली मेरा जो बॉस है वो कुछ ज़्यादा इमोशनल है, इसके लिए रो पड़ा। फिर यहाँ पर उसकी मॉम कहती है कि ये तो अच्छी बात है, बहुत ज़्यादा कर इमोशनल नहीं होते तो, तो ये बहुत फ्रेंडली होगा। इसके बाद में वो लोग वहाँ से जाने लगते हैं।
जहाँ पर रैनन लीन से कहने लगती है कि मैं अब समझ रही हूँ कि आखिर तुम्हें पैसों से इतना प्यार क्यों है, क्योंकि तुम्हें तुम्हारी मम्मा के बिल्स पे करने होते हैं। लेकिन टेंशन मत लो, एक बार हमारी बॉडी वापस से स्वैप हो जाएगी तो मैं तुम्हारी मॉम के सारे बिल्स पे कर दूंगी और तुम्हें मुझे वो सब पैसे लौटाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर रीन उसे कहता है कि नहीं नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अगर तुम मुझे पैसे दे भी रही हो तो फिर मैं वो सारे पैसे तुम्हें लौटा दूंगी। लेकिन यहाँ पर रैनन उसकी एक बात भी नहीं सुनती। दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं रैनन की स्टेप मदर को, जो कि वहाँ पर लीन के साथ उसे देख लेती है और सोच पड़ जाती है कि अब मैं समझू कि हॉस्पिटल के बिल्स कहाँ से पे कर पा रही है, अब मैं इसे सबक सिखाती हूँ। इसके बाद में उसकी मॉम पहुँच जाती है उसे कंपनी में अपने बेटे को लेकर। साथ साथ में यहाँ पर जी भी होता है जो आग में घी लगाने की कोशिश कर रहा था और कहता है कि आंटी आपको पता नहीं है, इस कंपनी में स्टार्टिंग सैलरी ही वन मिलियन है। यहाँ पर आंटी कहने लगी चलो अब टाइम आ गया है जहाँ पर हमें हमारे पैसे वापस मांगने हैं। जहाँ पर उसकी मम्मा वो माइक्रोफोन लेकर आ जाती है और चिल्ला चिल्ला कर कहने लगती है कि इनसे मिलो, ये हमारे घर की बेटी है, जहाँ पर इसे अमीर इंसान मिल गया और अच्छा जॉब मिल गया तो वो हमें छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चली गई। फिर यहाँ पर वह रानन के पास आ जाती है। रानन को समझ नहीं आता कि आखिर ये लोग है कौन। इतने में यहाँ पर लीन आता है जो रानन को बताने लगता है और रानन उसे कहती है कि सब भी अभी यहाँ से बाहर निकालो। तो फिर रीन उस आंटी को कहने लगता है कि देखो अगर आप यहाँ से नहीं गई तो हमें पुलिस से कॉल करना होगा। आंटी कह देती कि ठीक है कर दो पुलिस से कॉल, आए ना पुलिस को, फिर पुलिस ही दिखेगी कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ। इतने में यहाँ पर जी आ जाता है जो कि लीन से कहने लगता है कि बॉस मैं तो आपसे पहले ही कह रहा था ये लड़की और इसकी पूरी फैमिली प्रॉब्लमेटिक है, इनको सिर्फ पैसे ही दिखते हैं और कुछ भी नहीं। यहाँ पर वो आंटी कहने लगती है कि मेरे बेटे की शादी से पहले मुझे इस कार्ड के अंदर वन मिलियन डाल के दो, तब मैं यहाँ से चली जाऊंगी और मैं वादा करती हूँ कि मैं रोज़ रोज़ यहाँ पर तुम्हें परेशान नहीं करूँगी, लेकिन मेरे पैसे मुझे वापस दे दो। यहाँ पर बाद में लीन को कुछ समझ नहीं आ रहा होता और वो कहने लगता है कि कैसे पैसे तुम मांग रही हो और तुम कह रही हो कि तुम्हारे पास पैसे नहीं है, लेकिन तुम्हारे कपड़े तो एकदम लग्जरियस लग रहे हैं और तुम्हारे बेटे की चेन तो देखो कितनी मोटी है और कितनी महंगी होगी। फिर यहाँ पर उसके बेटे को गुस्सा आता है जहाँ पर उसका बेटा लीन के ऊपर हाथ उठाने वाला था, लेकिन यहाँ पर लीन उसका हाथ पकड़ लेता है और उसे धक्का मार देता है और कहता है कि अभी के अभी यहाँ से बाहर निकल जाओ वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। तो आंटी भी अपने बेटे को वहाँ से लेके डर के मारे चली जाती है। इसके बाद में यहाँ पर वो सभी लोग वीडियो निकालने लगते हैं जहाँ पर लीन की बात डायरेक्टर से होने लगती है एंड यहाँ पर सभी डायरेक्टर्स बहुत गुस्से में होते हैं और कहते हैं कि एक लड़की के लिए तुम अपनी कंपनी के रेपुटेशन को दाव पे लगा रहे हो, तुम्हारा करने का क्या चाहते हो। यहाँ पे वो लोग उसे वार्निंग दे देते हैं जहाँ पे वो लोग उसे उस कंपनी से फायर करने वाले थे। फिर इसके बाद में लीन और रानन घर पे होते हैं जहाँ पर लीन रोते हुए आ जाता है और कहने लगता है कि मुझे माफ़ कर देना, मैं बहुत गुस्से में था, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, अगर उन्होंने सच में मुझे फायर कर दिया तो। रानन यहाँ पर कहते हैं कि टेंशन मत लो, ऐसा कुछ नहीं होगा। फिर यहाँ पर वो लीन की ओर देखती है तो फिर वो रो रहा होता है और वो टेंशन में आकर उसे कहने लगती है कि तुम एटलीस्ट रो तो मत।
ये सब काम छोड़ो, हमें सबसे पहले हमारी बॉडी को स्वैप करना होगा। तो हम लिफ्ट में उस सेम पोजीशन में बैठे रहेंगे जिस पोजीशन में हम उस दिन थे। फिर यहाँ पर वो लोग लिफ्ट में चले जाते हैं, जहाँ पर असिस्टेंट लिफ्ट में आता है तो फिर वो शर्मा कर वहाँ से चला जाता है। लेकिन यहाँ पर लिफ्ट में रहने का काम भी कुछ काम नहीं आता। इसके बाद में यहाँ पर लिन कहने लगता है कि हो सकता है ये इलेक्ट्रिकल शॉक की वजह से हुआ हो। तो फिर रैनन कहती कि नहीं नहीं ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, और वो रूम से बाहर जाती है तो लीन उसे रूम के अंदर खींच लेता है। लेकिन यहाँ पर उन दोनों के फेस सीधा काले होकर बाहर निकलते हैं, बट अभी भी उनकी बॉडी या सोल कोई भी चीज़ स्वैप नहीं हुई होती। फिर यहाँ पर वो भगवान भरोसे बैठ जाते हैं और तंत्र मंत्र पढ़ने लगते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर उनकी बॉडी स्वैप नहीं हो पाती। फिर लीन यहाँ पर कह देता है कि मैं समझ सकता हूँ ये सब कुछ उस किस की वजह से हो रहा है। तो फिर यहाँ पर किस करने जाता है, लेकिन लीन पीछे हट जाता है। तो रानन उसे नीचे बैठाती है और सोफा पर लिटाती है, फिर वो उसे किस कर देती है। लेकिन इसके बाद भी उनमें कोई चेंजेस नहीं आते और लीन चिल्लाकर बोलने लगता है कि देखा तुमने मुझे किस किया फिर भी चेंज नहीं आए। तो फिर रानन कहती है कि तुम चिल्ला क्यों रहे हो, तुमने ही तो कहा था कि किससे हो सकता है, तो मैंने किस कर दिया। इसके बाद में यहाँ पर उनका मेन मोटिव होता है कि मिस्टर वैंग को वापस कंपनी में लाना और अपना प्रोजेक्ट एक बार वापस से शुरू करना। एंड बाद में यहाँ पर वो लोग क्लब में चले जाते हैं, जहाँ पर उसका असिस्टेंट जो होता है वो लीन से कुछ ज़्यादा ही क्लोज हो रहा था। एंड यहाँ पर लीन अनकंफर्टेबल हो रहा था क्योंकि ये समझ आ रहा था कि उसका असिस्टेंट जो है वो तो गे है। फिर यहाँ पर रैनन उसे बाहर लेकर जाती है और उसे वार्निंग देकर समझाने लगती है। तो लीन भी कहता है कि ठीक है मुझे क्या, ये तो तुम्हारी बॉडी है। इसके बाद वो लोग वापस अंदर जाते हैं तो असिस्टेंट रैनन से कहने लगता है कि मेरे पास एक और न्यू कॉन्ट्रैक्ट है जो अंदर में डेस्क पे पड़ा होगा, तो फिर तुम जाकर उसे लेकर आ जाओ। एंड यहाँ से रैनन लीन को अकेला छोड़कर चली जाती है। लेकिन जैसे वो यहाँ पर आती है तो वो देख लेती है कि लीन तो उस गे के साथ में किस करने आया था। तो फिर यहाँ पर फटाक से आकर उस गे वाले असिस्टेंट को मारने लगती है और वो गुस्सा हो जाता है और कहता है कि नील डाउन कर कर माफ़ी मांगोगे तो साइन करूंगा, वरना बिल्कुल भी नहीं साइन करूंगा। और रैनन उसे वहां से भगा देती है। इसके बाद में यहाँ पर लीन बैठा होता है सभी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के साथ में, जहाँ पर वो लोग मिलकर उस पर चिल्लाने लगते हैं। तो लीन कहता है कि ठीक है, मानता हूँ कि मैंने कोई भी प्रोजेक्ट को असाइन नहीं किया है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं ना कि मैं किसी से एफर्ट्स नहीं लगा रहा हूँ या फिर मैं बस हाथ पे हाथ धरे बैठा हुआ हूँ। मैं भी अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। और रही बात तुम सबकी, तो तुम सब कौन सा बड़ा पहाड़ उखाड़ ले रहे हो? तुमने तो कंपनी के लिए आज तक कुछ नहीं किया, सिर्फ खाली मुझे रिव्यूज और एडवाइस देते रहे हो। इतने में यहाँ पर जाओ आता है जो कि ताली बजाने लगता है और कहते हैं कि अरे वाह, तुम तो स्पीच देने में कुछ ज्यादा ही माहिर बन चुके हो। एंड यहाँ पर जो लीन होता है वो तो बार बार जाओ की ओर देखे जा रहा था। फिर लीन को समझ में आता कि अच्छा ये लीन का बड़ा भाई जैसा है। एंड यहाँ पर वो उसकी बेटी पे फिदा ही हो जाता है। दूसरा यहाँ पर जाओ उन्हें एग्रीमेंट देने लगता है और सब कुछ समझाने लगता है। लेकिन इतने में यहाँ पर रैनन आ जाती है जो कि उन्हें वापस एक एग्रीमेंट देती है जो कि जाओ के एग्रीमेंट से बहुत अच्छा होता है। एंड यहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं वो रैनन का ही एग्रीमेंट सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर जाओ रैनन को देखकर याद करने लगता है कि ये तो वही लड़की है और हमें बताया जाता है कि रैनन और जाओ एक साथ मिलकर पढ़ाई किया करते थे।
यहाँ पर दूसरी ओर लीन जाओ को देखे जा रहा था। फिर अंदर वो उसे हग करते हुए कहने लगता है कि मैंने तो तुम्हें बहुत मिस किया है। यहाँ पर जाओ उसे अपने आप से दूर करता है, फिर भी वो दूर नहीं हो रहा था तो रैनन आके उन दोनों को दूर करती है। जाओ यहाँ पर रैनन से हैंडशेक करना चाहता है, लेकिन यहाँ पर रैनन उसके साथ में हैंडशेक नहीं करती और वो कॉन्ट्रैक्ट देकर लीन को वहाँ से घसीट कर वहाँ से लेकर चली जाती है। और यहाँ पर रैनन लीन से कहने लगती है कि मैं तुम्हें अभी वार्निंग दे रही हूँ, इस इंसान से दूर रहो क्योंकि ये मेरा कॉम्पिटिटर है। लीन को कुछ समझ नहीं आता, वो कहता है कि अच्छा तो तुम दोनों के बीच में एक कंपनी डिवाइड होने वाली है। रैनन यहाँ से गुस्से में चली जाती है। इसके बाद में यहाँ पर रैनन कॉल लगा लेती है लीन को, जहाँ पर वो कहने लगती है कि तुम्हारी बॉडी तो कुछ ज़्यादा ही वीक है, मैंने तो बस कोक ही पिया है और मेरा पेट इतना ज़्यादा पेन कर रहा है कि पूछो मत। लीन यहाँ पर उसे डेट चेक करने के लिए कहता है। रैनन कहती है कि आज एटीन्थ है, तो फिर लीन बोलता है कि हाँ कोक की वजह से नहीं, तुम्हें तुम्हारे पीरियड्स आ रहे हैं। रैनन को समझ नहीं आ रहा होता कि ये तो रैनन की बॉडी है, लेकिन मैं तो अंदर लीन का सोल हूँ, तो मेरे पीरियड्स कैसे स्टार्ट हो सकते हैं। लीन यहाँ पर उसे समझाता है कि देखो तुम्हारे पास सैनिटरी पैड तो ज़रूर होगा, जाओ जाकर उसे चुपचाप पहन लो। एंड इतना बोलकर वो कॉल कट कर देता है और मजे से चिप्स एंजॉय करता है। इसके बाद में यहाँ पर रैनन सैनिटरी पैड ले लेती है, लेकिन उसे समझ नहीं आता कि आखिर वो कैसे यूज़ करे, तो वो फोटो निकाल कर भेज देती है। उसे समझ भी आ रहा होगा कुछ या फिर नहीं, मैं जाकर उसे देखता हूँ। तो सामने से वो यहाँ पर जाओ को देखता है जिसके हाथ में टिफिन होता है। एंड जैसे रैनन दरवाज़ा खोलती है, जाओ कहने लगता है कि मैं तुम्हारे लिए ब्राउन शुगर का सूप लेकर आया हूँ, लेकिन यहाँ पर रैनन लीन को अंदर लेकर दरवाज़ा सीधा बंद कर देती है। यहाँ पर इसके बाद में रैनन अपना पेट दर्द की चीज़ें उसे बताने लगती है और कहती है कि मैं इस पेट दर्द का क्या करूँ, ये जा ही नहीं रहा है, पेट दर्द के साथ साथ मेरी पूरी बॉडी पेन कर रही है। एंड यहाँ पर लीन उसे एक एक कर कर समझाने लगता है कि देखो अब तुम बदल चुकी हो और अब तुम वुमन बन चुकी हो, तो फिर तुम्हारे साथ ऐसा तो होना ही है। और रही बात पेट दर्द की, तो इसके अलावा तुम्हारा बॉडी पेन करेगा, तुम्हारे थाइस पेन करेंगे, धीरे धीरे तुम्हारा ब्रेन इरिटेट हो जाएगा एंड तुम पूरी की पूरी मूडी बन जाओगी, जहाँ पर तुम्हें बहुत सारी चीज़ें खाने का मन करेगा और तुम्हारा मूड हमेशा एकदम ख़राब होगा। रैनन कहने लगती है मैं मूडी तो नहीं हूँ, लेकिन फिलहाल भी पेन वाली बात तो तुम सच कह रहे हो। यहाँ बाद में लीन उसे पेट पर मसाज करने लगता है और कहता है कि शायद इससे तुम्हें आराम मिल जाए। यहाँ पर उसे और भी ज़्यादा पेट दर्द करने लगता है तो वो पेन किलर्स मांगने लगती है, लेकिन लीन पेन किलर्स देने से साफ साफ मना कर देता है और कहता है कि अगर मैंने तुम्हें पेन किलर्स दिया तो ये तुम्हारी बॉडी के लिए हार्मफुल होगा और बाद में क्या पता मेरे पीरियड्स टाइम पर ना आए तो। यहाँ पर जाओ ने कुछ रैनन को मैसेज भेजा होता है तो फिर लीन उसके फ़ोन को ले लेता है, लेकिन यहाँ पर रैनन फटाक से फ़ोन खींच लेती है, जिस चक्कर में वो लोग एक दूसरे के ऊपर गिर जाते हैं एंड उनके बीच एक रोमांटिक सा सीन बन जाता है। जहाँ पर रैनन नेक्स्ट डे ऑफिस में बैठी होती है तो फिर वो अपने इस लास्ट नाइट के बारे में याद कर कर मुस्कुरा रही होती है। इसके बाद में यहाँ पर रैनन से मिलने के लिए जाओ आ जाता है, जो कि उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के स्नैक लाया होता है और कहने लगता है कि मुझे पता है कॉलेज टाइम में ये तुम्हारे लिए बहुत पेनफुल मंथ हुआ करता था एंड तुम्हें बहुत सारी चीज़ें खाना पसंद था, तो मैं वो सारी चीज़ें तुम्हारे लिए लेकर आ गया हूँ।
रैनन यहाँ पर उसे कहने लगती है कि कोई ज़रूरत नहीं है, लीन ऑलरेडी मेरे लिए सब कुछ ला चुका है। एंड उसका वो पैकेज लेकर वो डस्टबिन में फेंक देती है। तो जाओ गुस्से में वहाँ से चला जाता है। इसके बाद में यहाँ पर उसे कलीग्स कहने लगते हैं कि सबसे पहले तो यहाँ पर वो लीन के साथ हुकअप कर रही थी और अब उसके बड़े भाई के साथ, लगता है ये लड़कों के आसपास ही घूमती रहती है। तुम्हें लगता है एक डिलीवरी गर्ल के लिए सारी चीज़ें बहुत बड़ी है। यहाँ पर रैनन कहने लगती है डिलीवरी गर्ल हूँ मैं तो इसमें क्या हुआ, डिलीवरी गर्ल भी मेहनत से पैसा कमाती है, तुम्हारी तरह नहीं जो बिना काम किए ऑफिस में बैठकर गॉसिप करने लगे। यहाँ पर उसके कलीग्स उस पर चिल्लाने वाले थे, लेकिन इतने में असिस्टेंट आ जाता है जो उनकी न्यू जनरल मैनेजर को उनसे इंट्रोड्यूस करवाता है, जो कि होती है मिया। एंड यहाँ पर मिया रैनन को देखकर पहचान जाती है और कहती है कि हाँ ये तो मेरी क्लासमेट हुआ करती थी। इतने में ही सामने से लीन आता है तो मिया सीधा लीन के पास चली जाती है और कहने लगती है कि लीन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। यहाँ पर जाकर वो लीन के साथ में चिपकने लगती है, जहाँ पर लीन उससे दूर होने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पर वो उसे कह देता है कि अभी के अभी मुझसे दूर हट जाओ। रैनन यहाँ पर लीन से कहती है कि तुम्हें नहीं लगता तुम मुझ ज़्यादा ही नाटक कर रही हो, चुपचाप यहाँ पर उसके साथ अच्छे से बात करो, आखिर इसमें उसकी क्या गलती है। लीन यहाँ पर कहता है कि तुम्हें पता नहीं है ये लड़की कितनी ज़्यादा चालाक है। इसके बाद में यहाँ पर वो रैनन के पास आ जाती है उसका प्रोजेक्ट लेकर और उस पर चिल्लाने लगती है कि इतना गंदा प्रोजेक्ट तुम कैसे बना सकती हो। रैनन कहते कि आखिर इसमें क्या खराबी है और कौन से पार्ट में कमी है ज़रा मुझे बताना। लेकिन यहाँ पर उसे खुद को पता नहीं होता तो वह गुस्से में आकर मियाँ सारे पेपर को फाड़ देती है और कहती है कि तुम्हें क्या लगता है लीन तुम्हारे साथ रहना चाहता है, मैं और लीन बचपन से एक साथ पले बड़े हैं और अगर तुम सोच रही हो तो लीन तुम्हारे पास आएगा तो बिल्कुल नहीं, वो तो बस तुम्हारे साथ टाइम पास कर रहा है, उसे पता है कि उसके स्टैंडर्ड्स कितने बड़े हैं और उसके स्टैंडर्ड्स के लायक कौन है। यहाँ पर रैनन उसे कहती है तुम क्या हर किसी के साथ ऐसी बात करती हो। तो फिर यहाँ पर मियाँ कहती है कि क्यों तुम्हें बहुत ज़्यादा मेरी आवाज़ चुभ रही है। यहाँ पर रैनन उसे पकड़ने जाती है तो वो खुद ब खुद नीचे गिर जाती है क्योंकि यहाँ पर लीन को आते हुए देख लेती है। तो फिर यहाँ पर लीन पूछने लगता है कि आखिर चल क्या रहा है। रैनन बोलती है कि मैंने छुआ तक नहीं है, खुद ब खुद नीचे गिरी है। फिर यहाँ पर लीन कहने लगता है कि क्यों रैन रैन तुमने तो बहुत गलत किया, ये बेचारी बच्ची तुम्हारा क्या बिगाड़ सकती है। एंड यहाँ पर लीन बदला ले रहा होता है क्योंकि उसने थोड़ा समय पहले ही कहा था कि तुम मियाँ को अच्छे से जानते नहीं हो और तभी रैनन ने कहती कि नहीं नहीं तुम ही उसे जानते नहीं हो। इसके बाद में यहाँ पर वो उसे माफ़ी मांगने के लिए कहती है तो फिर बाद में मियाँ बोलती है कोई बात नहीं जाने दो, इसमें माफ़ी मांगने की क्या ज़रूरत है, ये लो ये नेकलेस मैंने स्पेशली तुम्हारे लिए लाया है। इसके बाद में लीना और रैनन चले जाते हैं कुछ प्रोजेक्ट्स को डिस्कस करने के लिए। इसके बाद में यहाँ पर वो चली जाती है अपने स्कूल के रियूनियन में। यहाँ पर वो लीन से पूछती कि यहाँ पर जाना ज़रूरी है क्या, तो फिर लीन की बॉडी यानी कि रैनन का सोल कहने लगा कि हाँ ऑफ कोर्स ये स्कूल रियूनियन है, हमें वहाँ पर जाना ही होगा। एंड यहाँ पर वो लोगों ने अपने ईयरफोन्स कनेक्ट कर लिए होते हैं ताकि वो लोग कम्युनिकेट कर सके। वो यहाँ पर एक एक कर कर लीन रैनन को सभी के बारे में बताने लगता है। इसके बाद में यहाँ पर उसे क्लास में उसके नेकलेस को नोटिस करते हैं और कहने लगते कि रैनन तुम्हारा नेकलेस तो एकदम मियाँ के जैसे दिख रहा है।
लगता है तुमने फेक वाला पहना है। तो दूसरी वाले कहने लगती है कि ऑफ कोर्स वो फेक वाला पहन सकती है, हमारी मियाँ ही इकलौती है जो यहाँ पर इतनी रिच है जो इतना महंगा नेकलेस अफोर्ड कर सकती है। और रही बात रैनन की, तो मुझे नहीं लगता कि गांव में रहने वाली रैनन इतना महंगा नेकलेस अफोर्ड कर पाएगी। और यहाँ पर सभी लोग रैनन को देखकर उसकी बुराइयाँ करने लगते हैं। फिर यहाँ पर रैनन वो बैग निकालती है जो कि मियाँ ने उसे दिया हुआ होता है एंड यहाँ पर वो सबसे कहने लगती है कि सही कहा, मियाँ ने मुझे एक नेकलेस गिफ्ट तो किया था लेकिन ये तो फेक निकला, तो फिर मैं जाकर खुद के लिए रियल वाला लेकर आ गई हूँ। सभी लोग कहने लगते कि पॉसिबल ही नहीं है, तुम इतना महंगा नेकलेस अफोर्ड कैसे ही कर सकती हो। इसके बाद में यहाँ पर उसे क्लासमेट कहने लगती है कि ये सारी बातें छोड़ो, तुम्हें पता है ना तुम कितनी बुरी थी। यहाँ पर मियाँ बेचारी अपने सीनियर जाओ को डेट कर रही थी और तुमने यहाँ पर आकर सब कुछ बिगाड़ दिया था क्योंकि तुम मुझसे प्यार करती थी, आखिर तुम इतने बुरे इंसान कैसे बन सकती हो। फिर यहाँ पर एक एक करके सभी रैनन को टारगेट करने लगते हैं। यहाँ पर लीन भी उसे जवाब दिया जा रहा था और कह रहा था कि ये सब बोलो, लेकिन यहाँ पर वो कुछ कह ही नहीं पा रही थी। इतने में यहाँ पर ज़ा आ जाता है जो कहने लगता है कि मियाँ को मैंने डेट कभी भी नहीं किया है और मैं पहले से ही सिर्फ और सिर्फ रैनन को पसंद करता आ रहा हूँ। मियाँ कहने लगती है कि मेरा कहने का मतलब वो नहीं था। ज़ा कहता कि देखो भले हमारी फैमिली एक दूसरे को जानती है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारे मुंह में जो आए तुम कहती रहोगी। मुझे मेरे खिलाफ ये फॉल्स रूमर सुनना अच्छे नहीं लगते और अगर नेक्स्ट टाइम से वापस मैंने कुछ ऐसा सुना तो तुम देख लेना। फिर यहाँ से बाद में वो रैनन को लेकर वहाँ से चला जाता है। इसके बाद में यहाँ पर रैनन अपना हाथ उठाती है और thank you बोलकर वहाँ से जाने लगती है। तो फिर यहाँ पर जाओ अपनी फीलिंग्स को कन्फेस करने लगता है और कहने लगता है कि मुझे माफ़ कर देना, मैं ग्रेजुएशन के लास्ट दिन आकर तुम्हें कन्फेस करने ही वाला था, लेकिन मेरे डैड अचानक से बीमार पड़ गए जिस वजह से मुझे अब्रॉड जाना पड़ा एंड उसके बाद मैं तुम्हें सीधा कंपनी में देख रहा हूँ जहाँ पर मुझे कंफर्म हो गया है कि मेरे दिल में सिर्फ और सिर्फ तुम ही हो और मैं इस मौके को गंवाना नहीं चाहता। यहाँ पे कॉल पे खड़ी रैनन की सोल यानी कि लीन की बॉडी सब कुछ सुन रही होती है एंड वो तो बहुत इमोशनल भी हो जाती है। लेकिन यहाँ पर रैनन फोन को कट कर देती है एंड यहाँ पर उसे कहने देती है कि देखो तुमने मौका खो दिया, इसका मतलब तुमने वो चांस को गवा दिया, अब कुछ नहीं हो सकता। इतना बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। दूसरी ओर लीन और रैनन घर पर होते हैं तो फिर अब लीन बड़े मजे से गाना गाते हुए वाइन पी रहा होता है। यहाँ पर रैनन उसे पूछती है कि आखिर तुम इतने खुश क्यों हो, तो फिर यहाँ पर लीन बताने लगता है कि तुम्हें पता नहीं है, मुझे लग रहा था कि मेरा वन साइडेड लव है, लेकिन यहाँ पर जाओ ने फीलिंग्स को कन्फेस कर दिया और हाँ जब हमारी बॉडी स्वैप हो जाएगी ना तब मैं तुम्हें डाइवोर्स दे दूंगा, उसके बाद मैं सिर्फ और सिर्फ जाओ के साथ रहूंगी। यहाँ पर रैनन को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है, यानी कि रैनन की बॉडी और लीन का सोल। तो फिर यहाँ पर से वो उसके वाइन को छीनकर खुद पी लेता है एंड यहाँ से चला जाता है बेडरूम में सोने के लिए। लेकिन यहाँ पर रैनन को नींद ही नहीं आ रही होती है, वो सोचने लगती है उस बात को, डाइवोर्स वाली थिंग को। लेकिन यहाँ पर बेचारे लीन को पता नहीं होता कि रैनन पहले से उसे क्या करा चुकी है कि मैं शादीशुदा हूँ और अब उनके बीच में कुछ भी नहीं हो सकता।
इसके बाद में यहाँ पर उसे जी का कॉल आ जाता है तो फिर वो जी से मिलने के लिए चली जाती है, जहाँ पर जी उसके साथ बड़े प्यार से बात कर रहा होता है और उसे माफी मांग रहा होता है कि पास में जो कुछ भी हुआ मैं चाहता हूँ कि तुम उसे भुला दो ताकि हम एक नई राह पर चल सके। लेकिन यहाँ पर रैनन उसकी बात मानती नहीं है। फिर यहाँ पर बातों बातों में यहाँ पर वो उसे कहने लगता है कि क्यों ना तुम मिस्टर लीन से बात करो मेरी जॉब पोजीशन को लेके और मुझे उस टॉयलेट वाले रूम से सीधा वापस से अपने सीट पर बैठा दो। रानन कहने लगती है कि अब मैं समझ रही हूँ कि आखिर तुमने मुझे यहाँ पर मिलने के लिए क्यों बुलाया, तो मैं तुम्हें साफ साफ कहती हूँ कि मैं तुम्हारा काम कुछ भी नहीं करने वाली। एंड यहाँ पर लीन को गुस्सा आ जाता है जहाँ पर जबरदस्ती उसे किस करने के लिए जाता है। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं लीन को जिसे रानन की आवाज़ आ जाती है, तो फिर वो जाता तो है लेकिन यहाँ पर जाओ दरवाज़ा तोड़कर आ जाता है, जहाँ पर जाओ देख रहा था कि किस तरीके से रानन उस जी को पंच मार रही थी और लात मार रही थी और उसे गिरा देती है वहीं के वहीं पर। इसके बाद में यहाँ पर रानन लीन को लेकर वहां से चली जाती है, जहाँ पर ये जाओ से कहने लगता है कि मुझे पता है आप रानन से प्यार करते हो, तो अगर आप यहाँ पर मुझे मेरा पोजीशन वापस दे दोगे तो फिर मैं रानन को आपको देने की पूरी कोशिश करूँगा। जाओ यहाँ पर उसे कहने लगता है कि मैं तुम्हारे जैसा लो स्टैंडर्ड वाला इंसान नहीं हूँ जो ये सारे काम करूँ, और वो वहाँ से चला जाता है। दूसरा यहाँ पर लीन घर पर बैठकर रानन को उसके चोट पर मरहम लगा रहा होता है, जहाँ पर रानन बोलते कि लगता है तुम्हें मेरी फिक्र हो रही है। लीन कहता है कि नहीं नहीं ये मेरी बॉडी है, बस इस वजह से मैं इस पर मरहम पट्टी कर रही हूँ, वरना मैं कुछ भी नहीं करती। यहाँ पर रानन खुश हो रही थी मन ही मन। दूसरा यहाँ पर लीन कहने लगता है कि तुमने देखा जाओ ने मुझे किस तरीके से बचाया, वो एकदम हीरो की तरह आकर दरवाजा तोड़ा और फटाक से आकर मुझे बचाने लगा। यहाँ पर रानन को ये सारी चीजें सुनकर गुस्सा आने लगता है क्योंकि वो जब देखो तब जाओ की तारीफ करती है और वो लीन की ओर देखती भी नहीं है। तो फिर यहाँ पर वो लीन से कह देती है कि तुम्हें लगता है तुम मुझे डिवोर्स दे दोगी, उसके बाद में उसके साथ शादी करोगी, तो मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ तुम्हारे और जाओ के बीच में कभी कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि उस दिन मैंने उसे अपना मैरिज सर्टिफिकेट दिखा दिया था। यहाँ पर रानन को गुस्सा आता है और वो जोर जोर से यहाँ पर उसे दवा लगाने लगती है, जिस वजह से लीन के सोल यानी कि रानन की बॉडी को बहुत पेन होने लगता है। इसके बाद में यहाँ पर वो ऑफिस में आती है तो उसके टेबल पर कॉफी रखा होता है, तो रानन उस कॉफी को पी लेती है, जहाँ पर उसे चक्कर आने लगता है और सी ही होता है जिसने उस कॉफी को वहाँ पर रखा था। इसके बाद में वो उसे एक रूम में लेकर चला जाता है। दूसरा लीन यहाँ पर रानन को कॉल करने की पूरी कोशिश कर रहा था लेकिन कॉल कनेक्ट ही नहीं हो रहा था। फिर वो उसी सेम होटल में होता है जहाँ पर रानन थी और वो रानन को एक रूम में जाते हुए देख लेता है। फिर फटाक से रानन को वहां से उठाकर अपने रूम में लेकर आता है। फिर यहाँ पर रानन की बॉडी यानी कि लीन का सोल अपनी बॉडी यानी कि रानन के सोल के साथ में मेकआउट करना शुरू कर देती है, जहाँ पे वो लोग पूरी रात स्पेंड करते हैं। लेकिन यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर रानन उठती है उसे उसकी बॉडी वापस मिल जाती है एंड उन दोनों का सोल वापस से स्विच हो चुका था, जहाँ पर अब रानन की बॉडी में उसका ही सोल है और लीन की बॉडी में लीन का ही सोल है। तो फिर रानन खुशी खुशी वहां से चली जाती है। यहाँ पर वो आती है सबसे पहले अपना वेट चेक करती है और उसका सिक्स के जी वेट और बढ़ चुका होता है, जहाँ पर वो टेंशन में आ जाती है। दोस्तों यहाँ पर लीन होता है जो कि अपने ऑफिस में उस कॉफ़ी को पीता है और कहता है कि इतनी मीठी कॉफ़ी क्यों बनाकर आ रहे हो। तो उसे समझ में आता है कि रानन को ऐसी कॉफ़ी पसंद होती है। वो घर जा रहा होता है तो रानन अपने टेबल में नहीं होती, तो उसके स्टाफ कहने लगती है एक्चुअली उनका पेट दर्द कर रहा था तो वो वापस घर चली गई। यहाँ पे वो उसके लिए रेड बिन का सूप लेकर आया होता है, लेकिन रानन अपने कमरे में होती नहीं। वो यहाँ पर नोट छोड़कर चली जाती है कि अब तक हमारा सफ़र यहीं पर खत्म होता है, अब तुम तुम्हारा जॉब देखो, मैं मेरा जॉब देखूंगी। एंड यहाँ पर लीन को गुस्सा आने लगता है। दूसरी यहाँ पर रानन जाओ से मिल लेती है, जहाँ पर जाओ से कहने लगता है कि कुछ दिनों में मैं वापस अब्रॉड जाने वाला हूँ एंड हो सकता है मैं शायद वापस ना आऊँ, तो क्या तुम मेरे साथ चलना चाहोगी? रानन यहाँ पर कहने लगती कि मुझे नहीं लगता कि मैं तुम्हारे साथ चल सकती हूँ क्योंकि मुझे इंग्लिश उतने अच्छे से नहीं आती, और रही बात मेरे जॉब की तो मैं धीरे धीरे यहाँ पर सेटल होने की कोशिश कर रही हूँ। जाओ यहाँ पर उसे कहने लगता है कि तुम्हें जॉब की, पैसे कमाने की ये सारी चिंता नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो सब कुछ मैं देख सकता हूँ। यहाँ पर रानन उसे मना कर देती है और माफ़ी मांगने लगती है और कहती है कि मैं तुम्हें कॉलेज टाइम में सचमुच बहुत पसंद किया करती थी, लेकिन मुझे यहाँ पर किसी ने एक थॉट दिया था कि अगर ये मेरी लाइफ है तो मुझे मेरे खुद के एक्सपेंसेस देखने होंगे। अगर आज मैं तुम्हारा सोच के तुम्हारे साथ अब्रॉड चली जाती हूँ तो तुम्हारा सारा खर्चा और मेरा सारा खर्चा सिर्फ और सिर्फ तुम्हें उठाना होगा एंड मैं पूरी की पूरी तुम्हारे ऊपर डिपेंडेंट हो जाऊंगी। जहाँ पर फ्यूचर में मेरा क्या होगा तुम्हारे बिना मुझे खुद को नहीं पता होगा, तो यहाँ पर मैं खुद को चूज़ करना चाहती हूँ और मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। यहाँ पर जाओ पूछ लेता है कि क्या ये सारी चीज़ें तुम्हें लीन ने कही है, तो वो हाँ कहती है और वो समझ जाता है कि अब जाओ हार चुका है। तो फिर जाते जाते यहाँ पर वो उसे एक फाइनल हग करता है और सॉरी बोलकर वहाँ से चला जाता है। रानन जैसी वहाँ से जाने लगती है तो गुंडे उसके सामने आ जाते हैं। तो फिर वो कह देती है कि मैं तो कोई पैसे बोरो नहीं किए, तो फिर तुम सब यहाँ पर क्या कर रहे हो? यहाँ पर बाद में एग्रीमेंट दिखाने लगती है और हमें पता चलता है कि उसकी स्टेप मदर और स्टेप ब्रदर ने मिलकर ये चीज़ की होती है। रानन कह देती है कि जिससे पैसे दिए थे उससे जाकर वापस लो, मेरे पास मत आओ। यहाँ पर वो लोग गुस्से में आकर उसके ऊपर हाथ उठाने वाले थे। इतने में यहाँ पर लीन आ जाता है जो उनका हाथ पकड़ लेता है एंड यहाँ से वो उन गुंडों को वहाँ से भगा देता है। इसके बाद में रैनन उसे thank you बोलती है और वो कहने लगता है कि मैं तुम्हारे पीछे बॉडीगार्ड्स लगा दूंगा। रैनन कहते हैं कि लेकिन वो तो मुझे टेम्पररी सेव करेंगे। तो लीन यहाँ पर कहता है मैं तुम्हें परमानेंटली सेव कर कर रहूंगा। फिर लैनन उसे कुछ पैसा उधार मांगती है और वो पहुंच जाती है अपनी मॉम के घर पर, जहाँ पर उसकी मॉम और बेटा मिलकर सट्टेबाजी कर रहे होते हैं। एंड रैनन उनकी बातों को सुन रही थी कि किस तरह से उसकी स्टेप मदर उसके पैसे उड़ाने की सोच रही है और हर महीने उसे ब्लैकमेल कर कर पैसे मांगने की सोच रही है। फिर यहाँ पर रैनन गुस्से में बाहर आती है और कह देती है कि मैं तुम्हें कोई पैसे नहीं दूंगी। तो उसकी स्टेप मदर उसे चिल्लाने लगती है और सब कुछ उसके फादर पर डालने लगती है। तो रैनन गुस्से में आकर उसे थप्पड़ मार देती है और उसके सामने कार्ड रखती है। फिर कहती है कि ठीक है, इसमें है टू मिलियन, मैं तुम्हें सारे पैसे देने के लिए रेडी हो जाऊंगी अगर तुम इस एग्रीमेंट पे साइन करोगी। एंड यहाँ पर वो एग्रीमेंट ये होता है कि अब से रैनन उनकी बेटी नहीं रहेगी और उनका कोई भी रिलेशन नहीं होगा। फिर यहाँ पर वो आंटी पैसे के लिए साइन कर देती है एंड रैनन बाद में उन्हें कार्ड देकर वहाँ से चली जाती है। लीन यहाँ पर रैनन से पूछने लगता है कि क्या सचमुच तुम मुझे डिवोर्स देना चाहती हो?
रैनन यहाँ पर उदास होकर कहती है कि तुमने तो कहा था बॉडी जब वापस से अपनी पोजीशन में आ जाएगी तो हम एक दूसरे को डिवोर्स दे देंगे। लेकिन इतने में यहाँ पर उसकी मम्मा आ जाती है जो वहाँ पर कुछ दिनों के लिए रहने के लिए आई थी। तो अब लीन रैनन से कहता है कि तुम्हें तो यहाँ पर रुकना ही होगा। एंड यहाँ पर वो लोग एक रूम में सोने लगते हैं जहाँ पर लीन बड़े जोर से रैनन को हक करता है। रैनन कहती है कि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो, तुम्हारी मम्मा यहाँ पर थोड़ी ना है। वो कहता है कि मम्मा कभी भी आ सकती है, तुम्हें पता नहीं है। फिर उसे यहाँ पर याद आता है कि उन्होंने लास्ट टाइम किस किया था बहुत पैशनेटली, जिस वजह से बॉडी अपने पोजीशन में आ गई थी। तो क्या पता इस बार वो लोग वापस पैशनेटली किस करे तो पोजीशन की बॉडी वापस अलग हो जाए। एंड यहाँ पर लीन ये बिल्कुल नहीं चाहता था, लेकिन उसे रैनन को किस करने का बहुत मन था, बट फिर भी यहाँ पर वो कंट्रोल करता है और चुपचाप अलग अलग सोने के लिए कहता है। इसके बाद में यहाँ पर रैनन चली जाती है लीन के कैबिन में अपना फाइल सबमिट करने के लिए, लेकिन यहाँ पर उसे कैबिन में तो शीन होती है। एंड शीन अपने आप को एज अ लीन की वाइफ इंट्रोड्यूस करवाती है, जहाँ पर रैनन कहने लगती है कि अगर आपको पता हो तो हम दोनों की शादी ऑलरेडी हो चुकी है। शीन यहाँ पर उसे साफ साफ कह देती है कि मुझे उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मैं थोड़े टाइम के लिए अब्रॉड क्या चली गई, चीज़ें यहाँ पे उलट पलट हो गई, लेकिन अब मैं वापस आ गई हूँ तो सब कुछ मैं एकदम लाइन में लगा दूंगी। लेकिन यहाँ पर इतने टाइम में वो लीन आ जाता है, जहाँ पर शीन चली जाती है लीन से चिपकने के लिए। बाद में यहाँ पर रैनन को गुस्सा आता है तो वो कह देती है कि मैं जा रही हूँ यहाँ से, तुम अपनी फियांसे के साथ आराम से बैठकर बात कर सकते हो। लेकिन लीन यहाँ पर उसे रोकता है और जाने नहीं देता। एंड बाद में वो रैनन के साइड चला जाता है और वो शीन को वार्निंग देने लगता है कि देखो तुम यहाँ से अब्रॉड बिना बताए गई थी और मैं नहीं चाहता कि तुम आए दिन सबको ये फॉल्स रूमर्स फैलाती रहो कि तुम मेरे फियांसे हो, जहाँ पर हमारी एंगेजमेंट होने तो वाली थी लेकिन मैं हमारी एंगेजमेंट से अग्री नहीं किया था, तो तुम यहाँ पर रूमर्स नहीं फैला सकती। लेकिन यहाँ पर शीन को जो है वो गुस्सा आने लगता है तो फिर लीन कह देता है कि जो करना है तुम कर सकती हो, मेरी और रैनन की ऑलरेडी शादी हो चुकी है। एंड यहाँ पर रैनन को बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि लीन उसका साइड ले रहा होता है। इसके बाद में हम यहाँ पर शीन को देखते हैं मिया के साथ में, जहाँ पर मिया को उसने बांध कर रखा हुआ था। एंड हमें पता चलता है कि शीन ने मिया के थ्रू ही यहाँ पर रैनन का पता लगाया होता है। इसके बाद में यहाँ पर शीन बड़ी चालाक होती है, वो कंपनी की एक अच्छे से स्टाफ से मिलती है जो कि आए दिन आंटी की तरह पंचायत करती रहती है। एंड उसे कह देती है कि मैं उसके फियांसे बनने वाली थी, लेकिन अब ज़बरदस्ती उसे रैनन के साथ में शादी करनी पड़ेगी क्योंकि रैनन तो शादी के पहले ही प्रेग्नेंट हो चुकी है। एंड यहाँ पर वो स्टाफ सभी के सामने ये रूमर्स फैलाने लगती है, जहाँ पर असिस्टेंट जाकर लीन को सब कुछ बता देता है और लीन को यहाँ पर बहुत गुस्सा आता है। तो फिर लीन अपने ओपन ऑफिस में चला जाता है और सभी के सामने ऐलान कर देता है कि तुम में से कोई भी अगर इस रूमर्स को और आगे फैलाने की कोशिश किया तो मैं उसे कंपनी से तभी के तभी बाहर निकाल दूंगा। और रही बात मेरी और रैनन की, तो हम दोनों की शादी मेरी फैमिली के अप्रूवल से हुई है, ना कि किसी सिचुएशन की वजह से।
और हम लोग हमारी शादी में बहुत खुश हैं। फिर यहाँ पर रैनन को भी बड़ा अच्छा लगता है कि लीन उसकी तारीफ कर रहा है और उसका साइड ले रहा है। इसके बाद में यहाँ पर लीन चला जाता है कुछ दिनों के लिए अब्रॉड ट्रिप पर, क्योंकि उसका एक मेन बिजनेस यू एस में साइन होने वाला था। एंड यहाँ पर रैनन को वी सी भी कर लेता है। नेक्स्ट डे यहाँ पर रैनन का एक इंपॉर्टेंट टास्क होता है जहाँ पर जानबूझकर जो शीन होती है वो उसके प्रोजेक्ट को घुमा देती है। रैनन यहाँ पर आकर माफ़ी मांगने लगती है तो उस क्लाइंट को बहुत गुस्सा आता है और वो कहने लगता है कि तुम्हारे ऑफिस के लोग इतने कैजुअली सॉरी कैसे बोल सकते हैं, मैं अपना यहाँ पर टाइम निकाल कर आया हूँ प्रोजेक्ट को साइन करने के लिए और तुम्हारे पास प्रोजेक्ट का ड्राफ्ट भी नहीं है, तुम क्या मेरे साथ मजाक कर रहे हो। फिर यहाँ पर शीन के साथ साथ सभी लोग यहाँ पर रैनन पर चिढ़ाने लगते हैं और उसे टारगेट बना लेते हैं, जहाँ पर शीन कह देती है कि अब तुम इस कंपनी में रहने के लायक बिल्कुल भी नहीं हो एंड यहाँ से वो उसे निकाल देती है। दूसरा जब यहाँ पर वो अपनी ट्रिप से वापस आता है तो रैनन के बारे में पूछता है एंड यहाँ पर मिनी उसे बताने लगती है कि ये सब कुछ शीन की वजह से हो रहा है। मैंने जो ड्राफ्ट वाली प्रोजेक्ट शीट है वो शीन के ड्रॉवर में अच्छे से देखी थी और मैडम शीन ने ये जानबूझकर किया है ताकि वो यहाँ से रनन को बाहर निकाल सके। इसके बाद में सी सी टी वी फुटेज लीन देख लेता है और यहाँ पर शीन को बुला देता है और उसे भी वो सब कुछ दिखा देता है। यहाँ पर शीन कहती है कि ठीक है मैं मानती हूँ ये सब मैंने किया, लेकिन ये मैं हमारे लिए ही कर रही हूँ। लीन कहता है कि मेरा नाम बीच में लगाना बंद कर दो, मैं तुमसे पहले ही कह चुका हूँ कि मुझे तुम्हें कोई इंटरेस्ट नहीं है। ये सारी बातें सुनकर शीन को बड़ा गुस्सा आता है तो वो कह देती है कि ठीक है मैं यहाँ से जा तो रही हूँ लेकिन तुम बहुत रिग्रेट करोगे। फिर यहाँ पर सभी स्टाफ अपने फ़ोन में एक मैसेज को देखते हैं जहाँ पर शीन ने अपॉलोजी मैसेज को डाला होता है और सभी लोग शॉक हो जाते हैं कि आखिर चल क्या रहा है। और यहाँ से शीना अपना सारा सामान लेकर कंपनी से जाने लगती है। दूसरा यहाँ पर एक कैप और मास्क पहने वाले इंसान को उसका कॉल आ जाता है जिसके साथ में वो हाथ मिलाने वाली थी और मिलकर रैनन को तबाह करने वाली थी। इसके बाद में यहाँ पर लीन वापस घर पर आ जाता है जहाँ पर रैनन उसके लिए बहुत अच्छा सा डिनर प्रिपेयर की होती है। लीन उसे सब कुछ पूछता है लेकिन रैनन उसे कुछ नहीं बताती एंड लीन बाद में उसे सब कुछ बताने लगता है जो कुछ भी ऑफिस में हुआ है और कहता है कि मैं तुमसे बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ। एज ए अच्छा दोस्त तो मैं एक्सपेक्ट करता ही हूँ कि तुम मुझे सब कुछ बताओगी, लेकिन तुम मुझसे ये सारी चीज़ें छुपा रही थी। फिर यहाँ पर रैनन उसे अपने रीजंस बताने लगती है। इसके बाद में लीन उसे कहता है कि कल से तुम जॉब पर वापस आ सकती हो। साथ साथ यहाँ पर रैनन उसे एक गिफ्ट देती है जो कि एक नेकटाई होता है और उसे उसका गिफ्ट बहुत पसंद आता है। इसके बाद में वो लीन से कहती है कि मुझे तुमसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है, मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ चाहिए तुमसे। एंड यहाँ पर लीन अपने वैनिटी के यहाँ पर खड़े होकर सोच रहा होता है कि क्या पता उसे मुझे किस करना हो या फिर वो आज प्यार को कन्फेस करने वाली हो। तो वो अच्छे से रेडी होकर अपने बाथरूम में बाहर निकलता है जहाँ पर रैनन कहने लगती है कि मुझे मेरी सैलरी इंक्रीज चाहिए। ये बात सुनकर लीन शॉक हो जाता है और कहता है कि इस बात के लिए तुम कह रही थी कि इंपॉर्टेंट बात है। रैनन कहती है कि हाँ सैलरी इतना इंपॉर्टेंट बात तो है। लीन यहाँ पर बाद में अपने असिस्टेंट के साथ बैठा होता है। उसका असिस्टेंट कह रहा था कि सर आप कुछ खोए खोए से लग रहे हो, आप कब से इस कॉन्ट्रैक्ट को घूर ही जा रहे हो लेकिन पढ़ तो बिल्कुल नहीं रहे हो।
लीन यहाँ पर उसे पूछने लगता है कि आखिर एक वुमेन एक मैन को कैसे लव कर सकती है। फिर यहाँ पर उसका असिस्टेंट समझ जाता है और उसे सारे आइडियाज देने लगता है। इसके बाद में लीन रैनन को लेकर एक डेट नाइट पर चला जाता है, जहाँ पर वो उसके साथ बहुत अच्छे से बिहेव करता है। फिर यहाँ पर रैनन के लिप्स से कुछ लगा होता है तो लीन टिश्यू से उसे साफ करता है। रैनन उसे कहने लगती है कि आज तुम इतना वियर्ड क्यों बिहेव कर रहे हो और मेरी इतनी फिक्र क्यों कर रहे हो, ऐसे तो तुम मुझे ताने मारा करते हो और मेरा मजाक उड़ाया करते हो। दूसरे हम यहाँ पर देखते हैं शीन को और जी को, जहाँ पर हमें पता चलता है कि वो मास्क वाला इंसान कोई और नहीं बल्कि जी ही है। और जी की लाइफ जो है वो लीन ने तबाह कर दी होती है, उसे किसी भी कंपनी में जॉब नहीं मिल रहा था। फिर यहाँ पर वो दोनों मिलकर प्लानिंग करने लगते हैं कि किस तरीके से वो रैनन को सबसे पहले अपने रास्ते से हटाएंगे। इसके बाद में यहाँ पर कई दिन हो जाते हैं जहाँ पर रैनन को बहुत गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि लीन उसे कब से इग्नोर किया जा रहा था और पूरा काम में बिजी था। एंड यहाँ पर उसकी मम्मा आ जाती है उनके घर पे, जहाँ पर वो रैनन और लीन के लिए बुके लाई होती है उनकी हंड्रेड डेज की एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए। लेकिन यहाँ पर रैनन नाराज़ होकर कह देती है कि मॉम मुझे माफ़ करना, लीन घर पर नहीं है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा काम को लेकर बिजी रहता है। इसके बाद में यहाँ पर रैनन को ऑफिस से कॉल आता है जहाँ पर उसे एक स्पेशल मीटिंग में जाना होता है, तो वो अच्छे से रेडी होकर चली जाती है, जहाँ पर उसे हर एक कदम पर रोजेस और एक नोट्स मिलता है, जहाँ पर वह समझ जाती है कि ये सारी चीज़ें लीन ने ही प्लान आउट की थी। एंड यहाँ पर वो नोट्स और रोजेस को लेते हुए आगे बढ़ती है, जहाँ पर लीन उसे मिलता है और यहाँ पर रोजेस के पेटल्स की बरसात ही होने लगती है। फिर यहाँ पर लीन उसे वेडिंग रिंग के साथ प्रपोज कर देता है और अपनी फीलिंग्स को कन्फेस कर देता है, जहाँ पर रैनन उसे हाँ बोल देती है। फिर यहाँ पर दोनों हग करने लगते हैं। बाद में शाम को वो लोग पार्क में बैठे होते हैं तो लीन से कहती है इस वजह से तुम घर पर लेट आया करते थे और तुम इतना बिजी थे। लेकिन इतने में यहाँ पर एक ओल्ड मैन आता है, जहाँ पर रैनन उन्हें कुछ पैसे दे देती है और वो ओल्ड मैन उसका हाथ पकड़कर उन दोनों की आंखों में आंखें डालकर कहने लगता है कि तुम दोनों के सोल स्विच हुए थे ना, फुल मून के नाइट को गलती से भी किस मत करना वरना एक बार फिर से ये हो जाएगा। एंड अचानक से वो अंकल कहीं पर गायब हो जाते हैं। इसके बाद में वो लोग घर पर पहुंचते तो रैनन उसके बारे में सोच रही थी। लीन कहता है कि मुझे तो उनकी बातें झूठ लगती है, चाहे तो किस करके देख सकते हैं। एंड यहाँ पे वो दोनों किस करने लगते हैं, लेकिन उनकी बॉडी अभी भी अपने अपने सोल में ही रहती है, वो स्विच नहीं होती। इसके बाद में यहाँ पर वो लोग एक इवेंट में चले जाते हैं जहाँ पर शीन भी मौजूद होती है और बड़ी चालाकी से एक वेटर आकर यहाँ पर रैनन को किडनैप कर कर एक रूम में लेकर चला जाता है। यहाँ पर रैनन की नींद खुलती है तो उसके सामने शीन होती है, जहाँ पर शीन उसे भला बुरा बोलने लगती है। तो रैनन कहती कि अगर उसे पता चला कि तुम ये सब कर रही हो तो फिर देख लेना, वो तुम्हें बिल्कुल नहीं छोड़ेगा। शीन कहने लगती है कि अगर तुम उसे बताने लायक बचोगी तो ना। दूसरा यहाँ पर जी होता है जो बड़ी सी तलवार के साथ में आ जाता है। यहाँ पर तो लीन को समझ नहीं आ रहा होता कि आखिर रैनन चली कहाँ गई है, तो वो हर एक जगह इवेंट में सोचने लगता है। फिर उसे कॉल लगाता है तो उसका कॉल लग नहीं रहा था। एंड यहाँ पर वो और उसका असिस्टेंट उसकी इयरिंग को देख लेते हैं, जहाँ पर वो समझ जाता है कि रैनन कोई तो मुसीबत में पड़ी है। इसके बाद में फटाक से वो चला जाता है शीन के पास में, जहाँ पर शीन उसे कुछ बोलने के लिए रेडी ही नहीं थी।
इसके बाद में यहाँ पर वो उसके लोकेशन को ट्रैक करना शुरू कर देता है। एंड यहाँ पर हम देखते हैं जी को, जहाँ पर रानन को उस तलवार से मारने ही वाला था, लेकिन इतने में वहाँ पर लीन आ जाता है जो रानन की जान बचा लेता है और जी को हमेशा हमेशा के लिए जेल भेज देता है। इसके बाद में वो लोग घर पर आते हैं जहाँ पर रानन लीन को दवाइयों पर मरहम पट्टी करने लगती है एंड फिर यहाँ पर दोनों किस करने लगते हैं। इसके बाद में यहाँ पर कई टाइम गुजर जाता है जहाँ पर रैनन को अचानक से उल्टी आने लगती है, तो फिर वो जाके अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करती है। इसके बाद में रैनन ऑफिस में होती है, यहाँ पर वो अपनी फ्रेंड मिनी को इस प्रेगनेंसी का रिपोर्ट्स बता रही थी और यहाँ पर वो कहने लगती है कि आठ मंथ्स बचे हैं बस। दूसरा यहाँ पर होता है लीन जो खाली आठ मंथ्स वाली बातें सुन लेता है और बाद में यहाँ पर वो घर जाकर गूगल करने लगता है, तो वो समझ जाता है कि रानन को स्टमक कैंसर हो चुका है और अब वो ज़्यादा टाइम तक जिंदा नहीं रह पाएगी, हमारे पास बस आठ मंथ बचा हुआ है। इसके बाद में रानन घर पर आती है ये सोचते सोचते कि क्या पता लीन को ये बच्चा चाहिए भी रहेगा या फिर नहीं। इसके बाद में यहाँ पर बच्चे के बारे में बोलने ही वाली थी कि लीन उसे कह देता है कि देखो भले हमें बच्चे नहीं चाहिए, मैं बिना बच्चों के ही खुश हूँ। यहाँ पर रानन ये सुनते ही पूरी शौक में चली जाती है और इमोशनल होकर वहाँ से उठकर चली जाती है। दूसरा यहाँ पर उसकी मम्मा आती है जो रानन का बहुत ख्याल रख रही थी। लीन कहने लगता है कि आप आखिर इतने घर के काम कर क्यों रहे हो और रानन को कोई भी काम करने नहीं दे रहे। फिर यहाँ पर उसकी माँ बता देती है कि तुम्हारी वाइफ प्रेग्नेंट है और तुम्हें ही नहीं पता है। यहाँ पर लीन शॉक हो जाता है और कहता है कि कैंसर और प्रेगनेंसी एक साथ में, अब तुम्हारी लाइफ का क्या होगा। रैनन कहती है कि कैंसर, तुमने किससे कहा कि मुझे कैंसर हुआ है? फिर यहाँ पर लीन उसे सब कुछ बताने लगता है, जहाँ पर रैनन हंसते हंसते उसे कह देते कि मुझे कैंसर नहीं हुआ है, मैं प्रेग्नेंट हूँ और एट मंथ्स लगेंगे मेरे बच्चे को इस दुनिया में आने के लिए, एट मंथ्स में मैं मर नहीं जाऊंगी। फिर यहाँ पर वो दोनों एक दूसरे को हग करने लगते हैं। फिर ऐसे ही धीरे धीरे हर एक दिन बीतते जाते हैं जहाँ पर लीन हमेशा रैनन की सेवा करता रहता है। इसके बाद में फाइनली उसकी डिलीवरी का दिन आ जाता है जहाँ पर रैनन का स्टमक बहुत पेन कर रहा होता है एंड यहाँ पे वो लीन को एक इंपॉर्टेंट बात कहने के लिए बुलाती है। तो फिर लीन बोलता है कि बोलो। रैनन कहती है कि अगर कुछ मुझे हो जाए तो प्रॉपर्टी के पेपर्स ट्रांसफर मत कर देना खुद के नाम पे। लीन को यहाँ पर गुस्सा आता है क्योंकि यहाँ पर प्रेगनेंसी के टाइम भी उसे प्रॉपर्टीज की पड़ी है। फिर इसके बाद में यहाँ पर रैनन एक प्यारे से बच्चे को जन्म दे देती है। फिर इसी के साथ में ये movie यहीं पर खत्म हो जाती है।